हेलो दोस्तों, welcome to your new lesson. आप देख रहे हैं Learnex, जहां हम सीखते हैं english through hindi और मेरा नाम है Michelle। तो कितनी बारी ऐसा होता है कि आपको जब किसी को कोई बात बतानी होती है, आपको समझ नहीं आता कि मैं दो बातों को एक दूसरे से कैसे जोड़ूं। जैसे कि आप कहेंगे Hindi में, कल रात को मैं पार्टी पर गया पर मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। Last night I went to party but I missed you. तो यहाँ पर आपने बट को यूज करके दो सेंटेंसेस को कनेक्ट किया। जी हाँ, इसी तरह English में बहुत सारे वर्ड्स होते हैं जो आप एक सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस से जोड़ने के लिए यूज़ करते हैं और अपनी बात को प्रॉपरली कह सकते हैं। इनको हम English में कहते हैं connectors. जी, ये जो वर्ड्स होते हैं ये आपकी रिटन English के लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। अगर आप इन वर्ड्स को बोलते हुए या लिखते हुए यूज़ करेंगे तो आप बहुत फ्लुएंटली English बोल पा रहे हैं या लिख पा रहे हैं। वेल, अगर आप ये वर्ड सीखना चाहते हैं, connectors सीखना चाहते हैं, तो आज आपने बिल्कुल सही वीडियो पर क्लिक किया है। आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, इस लेसन की शुरुआत में मैं आपको बताना चाहूँगी कि हम एक पार्टी में गए थे। जी, इसका मतलब है कि मैं आपको बताऊंगी कि आप English में connectors को यूज़ करके कैसे बताएंगे कि आप एक पार्टी में गए थे और वहाँ पर क्या-क्या हुआ। तो सोचिए कि आप अपने दोस्त को बता रहे हैं कि आप कल जिस पार्टी में गए वहाँ क्या-क्या हुआ, क्योंकि दोस्त आपके साथ नहीं गए। सो लेट्स इमेजिन कि आपके दोस्त का नाम है आशिमा, ठीक है। तो आइए शुरुआत करते हैं और आशिमा को अपनी पार्टी के बारे में बताते हैं। तो सबसे पहले तो आपकी दोस्त आपके साथ गई नहीं, तो आप अपनी दोस्त को काफ़ी मिस किया आपने पार्टी में। तो आप शुरुआत में कहेंगे, firstly I missed you a lot in the party. मतलब सबसे पहले तो मैंने तुम्हें पार्टी में बहुत मिस किया। तो फर्स्टली का मतलब होता है सबसे पहले। तो आप कहेंगे सबसे पहले तो मैंने तुम्हें पार्टी में बहुत मिस किया। Firstly I missed you in the party, ठीक है। और इसकी जगह आप टू बिगिन विद भी कह सकते हैं। टू बिगिन विद का मतलब होता है शुरू करने के लिए, ओके, शुरू करने के लिए।
शुरू करने के लिए मैंने तुम्हें पार्टी में बहुत मिस किया। टू स्टार्ट विद या फिर to begin with I missed you in the party. इसी फ्रेज को आप English लिखते हुए भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप हिंसा के, वायलेंस के टॉपिक पर बात कर रहे हैं तो आप कहेंगे to begin with there are 280 cases of violence in this month. शुरू करने के लिए इस महीने में हिंसा के 280 केसेस पता चले हैं। ओके, तो इस तरीके से आप इन दोनों को यूज़ करेंगे बात कहते हुए या बात लिखते हुए। अब देखते हैं कि हमारी नेक्स्ट फ्रेज क्या है, बिसाइड्स। तो आप अपनी दोस्त को कह रहे हैं firstly I missed you in the party, और पार्टी बहुत क्राउडेड थी, आप ये भी कह सकते हैं। आप शुरुआत करने के लिए कह सकते हैं to begin with the party was very crowded. शुरू करूँ तो पार्टी बहुत क्राउडेड थी, यानी पार्टी पे बहुत सारे लोग आए थे, पर हाँ पार्टी पर जतिन नहीं आया था। Everyone was there in the party besides Jatin. जी, तो यहाँ पर बिसाइड्स का मतलब है इसके अलावा या उनके अलावा। तो आप कहेंगे पार्टी बहुत क्राउडेड थी, to begin with the party was crowded, और पार्टी पर बहुत लोग आए थे जतिन के अलावा। Everyone was there in the party besides Jatin. Okay, फिर आप कहेंगे मोर ओवर। मोर ओवर का मतलब होता है और। जब आप और कहना चाहते हैं या कोई नई बात कहना चाहते हैं तो आप मोर ओवर कहेंगे। इसका मतलब होता है और। तो आप कहेंगे मोर ओवर खाना जो था वो बहुत बढ़िया नहीं था, और खाना बढ़िया नहीं था। Moreover the food was not great. Okay, अब आगे बढ़ते हुए आप कह सकते हैं हाउएवर, फिर भी मुझे ऐसे लगता है जो अगली पार्टी थी उसका खाना बहुत बढ़िया था। However the food in the other party was great. तो हाउएवर का मतलब होता है फिर भी। इन दो वर्ड्स में स्टूडेंट्स अक्सर कंफ्यूज हो जाते हैं। मोर ओवर को आप तब यूज़ करेंगे जब आप कोई नया पॉइंट बताना चाहते हैं, और हाउ एवर को आप तब यूज़ करेंगे जब आप दो चीज़ों को कंपेयर करना चाहते हैं। तो अब जानते हैं कि पार्टी में आगे क्या हुआ। वेल, हमारा नेक्स्ट फ्रेज है on the other hand. Okay, तो अब आप पार्टी में बैठे ही थे, आपने किसी से बात करनी शुरू की और खाना खाना शुरू किया, तो आपने देखा कि वहाँ दो लोग लड़ने लगे। फिर आप कहेंगे और दूसरे हाथ पर दो लोग लड़ने लगे। जी, ये जो फ्रेज है दूसरे हाथ पर, इसको हम English में कहते हैं ऑन द अदर हैंड, यानी दूसरे हाथ पर।
इस फ्रेज़ को भी आप तब यूज़ करेंगे जब आप कोई नई बात बताना चाहते हैं। मैं खाना खा ही रहा था और दूसरे हाथ पर दो लोग लड़ने शुरू हो गए। I was eating my food and on the other hand two people started fighting. फिर इसके बाद क्या हुआ? इंस्टेड तो आप कहेंगे फिर मेरा मूड ख़राब हो गया और मैं पार्टी से निकल के बाहर चला गया क्योंकि मैं लड़ाई नहीं देखना चाहता था। तो आप कहेंगे I didn't want to see people fight, instead I left the party, यानी मैं पार्टी छोड़ छोड़ के चला गया। तो इंस्टेड का मतलब होता है इसकी जगह, ओके, इसकी जगह। हमारा नेक्स्ट फ्रेज है लाइकवाइज। लाइकवाइज का मतलब होता है इसी तरह। फिर आप कहेंगे इसी तरह मेरी तरह बहुत सारे और लोग भी पार्टी छोड़कर चले गए। Likewise many other people left the party. तो लाइकवाइज का मतलब होता है मेरी तरह या इसी तरह। लाइकवाइज को आप तब यूज़ करेंगे जब कोई दो चीज़ें समान होती हैं, यानी एक जैसी होती हैं और दो चीज़ें हो रही हैं। एंड हमारा नेक्स्ट फ्रेज है as a result. As a result का मतलब होता है जब आप कोई नतीजा बताते हैं। जी, क्योंकि रिजल्ट का मतलब होता है नतीजा। तो आप कहेंगे एज अ रिजल्ट पार्टी बिल्कुल ख़राब हो गई, मतलब पार्टी अच्छी नहीं थी। एंड हमारा नेक्स्ट फ्रेज है देयरफॉर। देयरफॉर का मतलब होता है इसी कारण, ओके, इसी कारण। तो आप आशिमा को कहेंगे इसी कारण अच्छा ही है कि तुम नहीं आई। Therefore it's good that you didn't come to the party. And हमारा नेक्स्ट फ्रेज है फाइनली। फाइनली का मतलब होता है आखिर में, ओके, आखिर में। और लास्टली का मतलब भी होता है आखिर में या अंत में। फिर आप कहेंगे फाइनली को आप तब यूज़ करते हैं जब आप किसी ऐसी चीज़ के बारे में बात कर रहे हैं जो आखिर में होती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप वेट कर रहे हैं बहुत घंटों से और आपका खाना नहीं आ रहा है, आप किसी रेस्टोरेंट में हैं, तो आप कहेंगे आखिर में तीन घंटे के बाद हमारा खाना आ ही गया। Finally the food arrived after three hours. तो इस तरीके से आप फाइनली को या लास्टली को यूज़ करते हैं।
तो ये लेसन है आपका जहाँ पर आज आपने सीखे हैं बहुत सारे connectors, यानी आप अपनी बात को जोड़कर कैसे बोलेंगे। जी, आप ये सारी phrases यूज़ करेंगे जब आपको अपनी बातों को जोड़कर बोलना है। जैसे कि फर्स्टली, ये आप तब यूज़ करेंगे जब आप किसी चीज़ की शुरुआत करते हैं, और फिर आप आगे बढ़ते हुए मोर ओवर को तब यूज़ करेंगे जब आपको कोई एक्स्ट्रा बात बतानी है। हाउ एवर को हम तब यूज़ करते हैं जब हम दो चीज़ों को कंपेयर कर रहे हैं, और लाइक वाइज को हम तब यूज़ करते हैं जब हम कोई सिमिलैरिटी यानी कोई समानता बता रहे हैं। एज अ रिज़ल्ट जब हम कोई नतीजा दे रहे हैं और जब आप अपनी बात ख़त्म करने वाले हैं तो आप फाइनली या लास्टली बोल के ख़त्म करेंगे। तो दोस्तों इसी के साथ हम आ गए हैं आज लेसन के एंड में। Finally we are at the end of the lesson. जैसे कि आपने देखा मैंने अभी एक कनेक्टर यूज़ किया और इसी तरह अगर आप भी कनेक्टर यूज़ करेंगे आप बहुत फ्लुएंटली बोल पाएंगे। Thank you so much मेरे साथ जुड़े रहने के लिए। मैं जल्द ही वापस आऊँगी एक और इंटरेस्टिंग लेसन के साथ। तब तक keep learning English. See you soon. Bye bye.